नमस्कार दोस्तों, gsrecipe के यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। आज हम गुप्त काल के आर्किटेक्चर यानी स्थापत्य कला के बारे में डिस्कस करेंगे। गुप्त काल के स्थापत्य कला से रिलेटेड जितने भी विगत वर्षों में प्रश्न पूछे गए हैं उन सभी का जो विश्लेषण है वह आज के इस वीडियो में कर दिया जाएगा। तो चलिए पहले प्रश्न से शुरुआत करते हैं। पहला क्वेश्चन बोल रहा है कि भारत के सांस्कृतिक इतिहास के संदर्भ में पंचायतन शब्द किसे निर्दिष्ट करता है? तो यह जो निर्दिष्ट करता है या मंदिर रचना शैली को निर्दिष्ट करता है। Option number C is the right answer. इसके बारे में महत्वपूर्ण तथ्य जान लीजिए। महत्वपूर्ण तथ्य यह है कि गुप्त काल में वैष्णव धर्म, गुप्त काल में वैष्णव धर्म संबंधी सबसे महत्वपूर्ण अवशेष जो हैं वह देवगढ़ झांसी का, कहाँ का? देवगढ़ झांसी का, झांसी का दशावतार मंदिर है। कौन सा? दशावतार मंदिर है। और उत्खनन से ज्ञात होता है कि यह मंदिर जो है वो पंचायतन श्रेणी का है। किस श्रेणी का? पंचायतन श्रेणी का है, जिसमें मुख्य मंदिर के चारों ओर अन्य देवताओं के चार छोटे-छोटे पूजा स्थल हैं। इसी मंदिर के एक स्तंभ पर अभिलेख प्राप्त होता है जिसमें केशवपुर के स्वामी के उपासक भागवत गोविंद का उल्लेख है। किनका? भागवत गोविंद का उल्लेख है। संभवतः यह जो स्थान है यह केशवपुर कहलाता है। क्या कहलाता है? केशवपुर कहलाता है। इन मंदिर, इस मंदिर में कृष्ण के, कृष्ण जी के जीवन की कुछ घटनाएं जो हैं वह अंकित हैं। इसी मंदिर में शेषनाग की सैया पर विश्राम करते हुए नारायण विष्णु जी को दर्शाया गया है और रामायण तथा महाभारत के कई मनोहारी दृश्यों का अंकन भी इन्हीं मंदिर से हमें प्राप्त होता है। तो इस प्रश्न का जो सही जवाब है वह था option number C is the right answer, मंदिर रचना शैली। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न क्या? अगला प्रश्न है कि देवगढ़ का दशावतार मंदिर किस प्रकार का है? तो यह जो मंदिर है यह पंचायतन प्रकार का है। Option number D is the right answer. Option number D is the right answer. Next question की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में एक तरफ सूची वन है, दूसरी तरफ सूची टू है। सूची वन में गुप्त युग के मंदिर के बारे में बताया गया है और सूची दो में मध्य प्रदेश में इनकी अवस्थिति के बारे में बताया गया है। तो स्टार्ट करते हैं। जो पहला है तिगुआ का विष्णु मंदिर, यह जो स्थित है यह जबलपुर में ही स्थित है, तो पहले का पहला ही हो जाएगा। दूसरा है एरण का विष्णु, विष्णु मंदिर, यह जो है यह जिला सागर में स्थित है, तो बी का तीन हो जाएगा। तीसरा है नचना कुठार का पार्वती मंदिर, यह जो है यह जिला पन्ना में स्थित है, तो अगला हो जाएगा फोर। और लास्ट है भूमरा का शिव मंदिर, यह स्थित है जिला सतना में, तो इसका हो जाएगा दो। तो इसका सही जवाब क्या होगा? तेरह बयालीस। तेरह बयालीस जहाँ भी होगा वही इसका सही जवाब होगा। तो इसका सही जवाब है option number B is the right answer. Option number B is the B is the right answer. Okay, Option number B is the right answer. अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न क्या है? अगला प्रश्न है कि सूची एक को सूची दो से सुमेलित कीजिए और नीचे दिए गए कूट से सही उत्तर का चयन कीजिए। तो सूची एक सूची दो दे रखा है। पहला गुप्त मंदिर है, दूसरा उसका स्थान है। तो मिलान करते चलते हैं। गुप्त मंदिर में बोल रहा है कि ईंट निर्मित मंदिर, इसकी लोकेशन कहाँ पर है? इसकी लोकेशन भीतर गांव में है, तो ए का हो जाएगा थ्री। दूसरा है दशावतार मंदिर, मैंने बताया था दशावतार मंदिर जो है वो देवगढ़ में स्थित है, तो बी का हो जाएगा दो। तीसरा दे रखा है शिव मंदिर, शिव मंदिर की जो लोकेशन है वह भूमरा है, तो सी का हो जाएगा चार। लास्ट दे रखा है विष्णु मंदिर, यह जो स्थित है यह एरण में स्थित है, इसका हो जाएगा एक। तो सही जवाब हो जाएगा बत्तीस इकतालीस, और बत्तीस इकतालीस जो है वह ऑप्शन नंबर बी में है। Option number B is the right answer. Okay, next question की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित मंदिरों में से कौन ईंटों से निर्मित किया गया था? कौन है जो ईंटों से निर्मित किया गया था? वह निर्मित किया गया था सिरपुर का लक्ष्मण मंदिर। Option number C is the right answer. इसके बारे में महत्वपूर्ण तथ्य जान लीजिए। महत्वपूर्ण तथ्य यह है कि गुप्तकालीन मंदिरों में उत्तर प्रदेश के किसके? उत्तर प्रदेश के कानपुर जिले में स्थित भीतर गांव का विष्णु मंदिर जो है वह ईंटों से निर्मित है। साथ ही मध्य प्रदेश के रायपुर जिले में, कहाँ पर? मध्य प्रदेश के रायपुर जिले के सिरपुर नामक स्थान से ईंटों द्वारा निर्मित एक अन्य मंदिर प्राप्त हुआ है, जिसका मात्र गर्भगृह जो है वह अवशिष्ट है। इसे लक्ष्मण मंदिर भी कहा जाता है। इसका जो वास्तु है वह भीतर गांव मंदिर के ही समान है। तो इस प्रश्न का जो सही जवाब था वह क्या था? वह था option number C is the right answer. अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न क्या है? अगला प्रश्न है कि आरंभिक, आरंभिक मंदिर, आरंभिक भारतीय मंदिरों के निम्नलिखित उदाहरणों में से कौन सा एक ईंटों द्वारा निर्मित है? तो कौन सा ईंटों द्वारा निर्मित है? वह है भीतर गांव। Option number C is the right answer. Okay, next question की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है निम्नलिखित गुप्तकालीन मंदिरों में कौन सा उत्तर प्रदेश में स्थित है? तो कौन सा उत्तर प्रदेश में स्थित है? वह है देवगढ़ का दशावतार मंदिर। Option number D is the right answer. महत्वपूर्ण तथ्य जान लीजिए। महत्वपूर्ण तथ्य यह है कि देवगढ़ का दशावतार मंदिर जो है वह उत्तर प्रदेश के, उत्तर प्रदेश के ललितपुर जिले में, कहाँ पर? ललितपुर जिलों में बेतवा नदी के तट पर, कहाँ पर? बेतवा नदी के तट पर स्थित है। जबकि जो दूसरा ये पहला जो दे रखा है नचना कुठार, नचना कुठार का जो मंदिर है, जो तिगवा का विष्णु मंदिर है और जो भूमरा का शिव मंदिर है, ये तीनों जो हैं, कौन से? ए बी सी तीनों जो हैं यह मध्य प्रदेश में स्थित हैं। कहाँ पर? मध्य प्रदेश एमपी में स्थित हैं। और गुप्त काल में ही हिंदू देवी देवताओं से संबंधित मंदिर का निर्माण होना शुरू हुआ था। तो इस प्रश्न का जो सही जवाब है वह है option number D is the right answer.
नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है कि हिंदू देवी देवताओं को समर्पित सबसे पूर्व मंदिर किस, किसके काल का है? तो जब से, सबसे पूर्व मंदिर जो है वह गुप्त शासन काल का है। Option number C is the right answer. अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न क्या है? अगला प्रश्न है कि भारत में सबसे प्राचीन विहार जो है वह कौन सा है? भारत में सबसे प्राचीन विहार जो है वह नालंदा विहार। कौन सा है? नालंदा है। Option number A is the right answer. महत्वपूर्ण तथ्य जान लीजिए कि भारत में सबसे प्राचीन विहार जो है वह नालंदा में, और नालंदा कहाँ पर है? बिहार राज्य में स्थित है। इसे कुमार गुप्त प्रथम के समय निर्मित किया गया था। किसके समय में? कुमार गुप्त, कुमार गुप्त प्रथम के समय निर्मित किया गया था। और उसके बाद एक और है विक्रमशिला विहार। कौन सा? विक्रमशिला विहार। विक्रमशिला जो विहार है इसका निर्माण जो करवाया था वो धर्मपाल ने करवाया था। किन्होंने करवाया था? धर्मपाल ने करवाया था। इस प्रश्न का सही जवाब क्या है? वह है option number A is the right answer. और आज के अंतिम प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अंतिम प्रश्न क्या है? बोल रहा है कि नालंदा जो है वह कहाँ पर स्थित है? नालंदा की जो लोकेशन है वह है Bihar. Option number D is the right answer. तो यह जो सीरीज चल रही है कैसी लग रही है आपको, प्लीज़ कमेंट सेक्शन में लिख के बताइए। चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक करिए। धन्यवाद।